गाड़ी का प्रोब्लम है अगर लगा कर मारने के बाद स्टेप नहीं ले रहा है अगर च्छ लगा कर मारने के बाद कुछ नई स्टार्ब नहीं ले रहा है तो इसका सौट आउट आज करेंगे तो वीडियो आन तक बने रहें पहले स्टेप बाई स्टेप बताएंगे हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का आरजेट कार आइडियास में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेनोल्ड कुईट के सेलब स्टाटर इसू के बारे में कई कार ओनर ने सेलब स्टाटर का प्रॉबलेम का सामना किया है जिसमें इंजिन स्टार्ट करते वङ्त क्लिक साउंड आता है या फिर बिल्कुल रिस्पॉंस नहीं मिलता तो आज हम जानेंगे कि मेजर केसिस क्या हो सकता है ज्यादा तर केस में प्रॉब्लेम बैटरी की लो चार्जिंग, लूज, वारिंग, कनेक्शन या स्टार्टर मॉटर की मैलफक्शनिंग की वाज़े से होती है इस प्रॉब्लेम को ट्रॉबल सूट करने के लिए आपको कुछ बैसिक टूल्स की जरूरत होगी जिसमें की कुछ रेंच, सेट, मल्टिमीटर और स्कुरडाइवर सबसे पाहले कार की बैटरी को चेक करना बहुत जरूरी है बैटरी टर्मिनल को इंस्पेशन करें और आंसर करें की वो टाइड और क्रोजिंग फ्री होना अगर आपके पास मल्टिमीटर है तो बैटरी बोल्टेज चेक करें हेल्थ बैटरी का बोल्टेज 12 से उपर आना चाहिए साड़े बारा होना चाहिए अगर बैटरी वूइक है तो चार्जिंग करें या अगर बैटरी खराब है तो रिप्लेज करें स्टाटर मोटर की वारिंग को चेक करना स्टाटर मोटर की वारिंग लूज या डिसकनेट हो सकता है जिसमें सेल्प स्टाटर इसू हो एंसर करें की वारिंग टाइडली कनेक्शन और किसी तरह का damage नहीं है अगर वारिंग में कोई caught या damage है तो उसे replace करना पड़ेगा अगर बैटरी और वारिंग चेक करने के बाद भी problem solve नहीं होती तो समझ लीजिए इसकी issue starter motor में हो सकता है starter motor को locate करेंगे कुईट में ये engine block के नीचे होती है range set से उसे carefully bolt को carefully remove करेंगे आपको वीडियो end तक देखिए तो समझ में आ जाएगा तो पड़ा पड़ से अभी इसका 13 size का जो बोल्ड लगा हुआ है तो बीड और आपको एक extension और टी हंडल चाहिए इसे खोलें पड़ापड से जल्दी जल्दी से खोलेंगे तो आपको पूरा में दिखाऊंगा और पीछे में एक 8 नंबर का नट और एक टर्मिनल में 12 size का नट लगा हुआ है उसे भी खुलना है और इसे देखिए जगा space ब फिर से आपको next video में बताएंगे comment करें खुल गया और इसे खोल के चेक करेंगे इसका देखिए जबी स्टार को remove कर दिया है और इसका opinion भी लगा हुआ है इसे चेक करेंगे दबा के यह काम कर रहा है या नहीं तो इसे चेक करने के लिए procedure क्या है ना इसका अगर carbon brush जो से next video हुआ है step by step fault दिखाएंगे अगर starter motor में faulty है तो इस parts का क्या-क्या हो चेंज करेंगे वो भी दिखाएंगे इसके उपर में carbon होता है तो इसे replace करेंगे carbon खराब हो गया है कारबन ब्रस और रोटर और कोईल के clean करेंगे और कारबन को इसे नया हवाला लगाएंगे step by step वीडियो देखिए अगर आपका motor repair करने complex लगता है तो इसे जरूर professional के जगे starter motor रिइंस्टॉल करते वक्त सभी connections देखेंगे starter motor को रिइंस्टॉल करें बाद दुबारा चीज को फिर से battery wiring और motor connections आप ignition करेंगे कार को start करेंगे अगर कार smoothly start होती है तो समझ लेजिए आपका problem solve हो गया दोस्तों यह तो quit self starter issue के fully troubleshoot और solve करने का process आपको इस वीडियो में दिखाया अगर आपको यह वीडियो हेलफुल लगे तो प्लीज लाइक करें और दोस्तों सब्क्राइब करें शेयर करें और जट कार आइडिया को सब्क्राइब करना ना भूलें तकि आपको ऐसे यह वीडियो आपको नोटिविशन में मिलें अब अब लग गया कम्प्लेट हो गया अब बैटरी लगाएंगे अब गारी दिखाएंगे आपको रेडि हो गया अभी यह रेडि डाड़ी रेडि हो गया अब यह रेडि हो गया अब यह रेडि हो गया यह वोजै कि झालक प्रब्ल्ट में तो